नमस्कार, PMeVIDYA चैनल नंबर 9 देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं गीतांजलि। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और हमारे से जुड़कर जितनी क्लासेस हैं, जितने सेशन हैं, उन्हें अटेंड ज़रूर कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज के इस वक्त के सेशन में हम IX क्लास के लिए उर्दू सब्जेक्ट लेकर आए हैं और आज इस सब्जेक्ट के लिए जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है Khuda Haafiz Drama है ये, और इसके बारे में ज़्यादा बात बत, आ, करेंगे या आपको जानकारी देंगे या ये ड्रामे में और क्या कुछ ख़ास है ये बताने के लिए हमारे एक्सपर्ट हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ प्रोफेसर मोहम्मद मौज़ुमुद्दीन जी मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया जो है बच्चों, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
सर जी, सर DEL जी सर DEL NCERT हैं। और सर चूँकि जैसे हम थोड़ा इस शब्दों से ही समझ रहे हैं Khuda Haafiz Drama, तो ये Khuda Haafiz एक ड्रामा है और ये क्या ड्रामा है, क्या ख़ास है, किसने ये लिखा है, इसकी ज़रा डिटेल्स भी बच्चे ज़रूर जानना चाह रहे होंगे। हम चाहते हैं आप वो भी बताएं और साथ ही क्या कुछ ख़ास आज इसमें है।
बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों। जैसा कि आपको मालूम हुआ कि आज जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Khuda Haafiz। Khuda Haafiz आपकी उर्दू जमात की नवी की की किताब में शामिल है जिसका नाम नवाए उर्दू है। उसका एक सबक जो है Khuda Haafiz, इसके राइटर है शौकत थानवी। शौकत थानवी का नाम आपने पहले भी सुना होगा और ये बहुत मज़ाहिया कलमकार हैं, बहुत अच्छे लिखने वाले हैं और इनके शायरी भी करते हैं तो शायरी में भी इनके यहाँ वो उतना तंज़ नहीं है, लेकिन इनकी जो नस्र की तहरीर है यानी जो फ़रोज़ में उन्होंने लिखा है वो बहुत कुछ जो है ऐसी चीज़ें हैं कि लोगों को हंसने हंसाने का जो है उससे मौका मिलता है।
हम्म।
यानी उनके यहाँ एक तरह से ह्यूमर है, ये ह्यूमरिस्ट हैं, ये ह्यूमर राइटर हैं। इनकी पैदाइश अगर देखें तो 1904 में थाना भवन ज़िला मुजफ्फरनगर में हुई थी और इनका असल नाम मोहम्मद उमर था और कलमी नाम इनका यानी पेन नेम शौकत थानवी था जो है।
हम्म।
इन्होंने नस्र और नज़्म दोनों में लिखा है और ख़ूब लिखा है। इनके यहाँ मौज़ूआत में बहुत रंगारंगी है, मौज़ूआत बहुत मुख्तलिफ़ तरह के हैं, किस किस्म के हैं, उसमें बड़ी विभिन्नताएँ हैं और इन्होंने मज़ाहिया तहरीरों और नावलों के ज़रिए और रेडियो ड्रामे भी लिखे इन्होंने।
हम्म। हम्म।
के अलावा यह बुनियादी तौर पर मज़ाह निगार यानी ह्यूमरिस्ट हैं ये, और इनके यहाँ मज़ाहिया खाके भी मिलते हैं और इंशाइये भी मिलते हैं। ये अलग अलग उर्दू की असनाफ़ है जो, लेकिन इस वक्त जो हमारे सामने जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे उसका नाम है Khuda Haafiz, यह एक ड्रामा है।
तो इनकी किताबें शौकत थानवी की कई है कि जैसे स्वदेशी रेल है, मौज तबस्सुम, तूफ़ान तबस्सुम, बहर तबस्सुम, सैलाब तबस्सुम। तो आप तबस्सुम देखिए कई किताबों के नाम के साथ लगे हुए हैं और तो मौज भी है, तूफ़ान भी है, बहर यानी समंदर है और सैलाब है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो यानी कहीं ना कहीं तबस्सुम से ज़ाहिर होता है, तबस्सुम का मतलब होता है मुस्कुराहट, यानी ऐसी मुस्कुराहट, ऐसी हँसी जिसमें आपके दांत न ज़ाहिर होने पाए, बल्कि वो जो आपकी मुस्कुराहट वो आपके लबों पर उन्हीं होठों पर खेल जाए, तो उसको तबस्सुम कहते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, जी। हम्म।
इसको कभी कभी तबस्सुम ज़ेर लब भी कहते हैं उर्दू में।
हम्म।
तो इस तरह से आप देखिए कि इनके यहाँ तबस्सुम यानी मिज़ाह का कितना बड़ा उनसुर इनकी किताबों में मौजूद है, इनकी किताबों के नामों से ही पता चलता है।
हम्म।
इसी तरह इनकी दूसरी किताबों के नाम है जोड़ तोड़, कार्टून, ससुराल, शीश महल, ये उनके खाकों का मजमुआ है।
हम्म।
और इसी तरह एक उनकी किताब है जो पोइटिक कलेक्शन के नाम से है, उसमें उसका नाम है गम गलत। गम गलत करना मुहावरा है, यानी किसी अपने गम को भूल जाना जो है, ये आमतौर पर मुहावरा भी, मुहावरे आपने सुने भी होंगे जो है।
हम्म, हम्म। जी, जी, हमने कई बार सुना भी है ये गम गलत करना। जी, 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 जी।
तो ये शौकत थानवी का एक मुख्तसर तारुफ़ था जो है। और बाकी Drama के बारे में भी हम जानते थोड़ा। Drama देखिए पढ़ने और लिखे से ज़्यादा वो करके देखने की चीज़ है, करके दिखाने की चीज़ है।
जी।
और ड्रामे का बराह रास्त ताल्लुक़ वो स्टेज से है।
हम्म।
अगर स्टेज ना हो तो ड्रामे में सिर्फ वो लुत्फ़ नहीं आएगा जो स्टेज पर पेशकश के दौरान नज़र आता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ड्रामे को हम देखें तो इसकी इब्तिदा जो है बहुत पुराने ज़माने से हुई है, यूनान से हुई है और ख़ासतौर से अरस्तू का नाम इसमें सबसे पहले आता है। उसने अरस्तू ने ड्रामे को नक्काली से ताबीर किया, यानी हम जो कुछ भी करते हैं वो किसी चीज़ की नकल होती है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए कि यह Drama ख़ुद एक यूनानी लफ्ज़ है और इसके माने हैं कि करके दिखाना। अरस्तू ने ज़िंदगी ड्रामे को ज़िंदगी की नक्काली करार दिया है।
हम्म।
ड्रामे पे में स्टेज पर मौजूद किरदार हों, दूसरे लोग हों, उनके अमल की नक्काली करते हैं। और Drama अमल के ज़रिए ख़यालात को पेश करने का नाम, यानी एक्शन ज़रूरी है इसमें जो है।
हम्म, हम्म।
अगर ड्रामे में एक्शन नहीं है तो वो Drama नहीं कहला सक, कहा जा सकता।
जी।
किरदारों की ज़हनी और जज्बाती कश्मकश को भी उस पर पेश करना, यानी दो किरदार हैं या दो से ज़्यादा किरदार स्टेज पे हैं और वो जो थीम पेश किया जा रहा है वो किरदारों के ज़रिए कैसे पेश किया जा रहा है, उनका जो ज़हनी तसादुम है, कश्मकश है, वो ज़ाहिर होती है। और जो जितनी दिलचस्प होगी या तसादुम जितना दिलचस्प होगा या कश्मकश जितनी ज़्यादा बेहतर होगी, वो नाज़रीन के लिए यानी जो स्पेक्टेटर्स हैं या जो व्यूअर्स हैं उनके लिए दिलचस्पी का सामान उसमें ज़्यादा होगा।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो ड्रामे में कहीं ना कहीं एक बहुत कई चीज़ें होती हैं, वहदत अमल है, वहदत तासुर है और वहदत एक्शन है, है तीन चीज़ें इसमें होती हैं, यूनिटी।
हम्म। जी, जी।
तो इस तरह हम देखते हैं कि Drama एक पूरे एक फ़न का नाम है और इसकी पेशकश के लिए बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ती हैं।
हम्म।
आम तौर पर ड्रामे की दो किस्में की गई हैं, एक तो अलमिया ड्रामा कहते हैं, दूसरे को तरबिया। अलमिया ड्रामा वो होता है जिसका अंजाम अच्छा नहीं हो, अंजाम उसका गम अंगेज़ हो, दर्दनाक हो, अलमनाक हो, यानी उसमें रंज और हमदर्दी का जज्बा पैदा करना मुसन्निफ़ का काम होता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन वो गम अंगेज़, अलमनाक और दर्द हमदर्दी का जज्बा पैदा करना या गम पैदा करना महज़ ये नहीं कि किसी को तकलीफ़ में या मुब्तला कर देना होता है राइटर का मकसद।
हम्म, हम्म।
मकसद ये नहीं, बल्कि मकसद ये होता है कि उस किरदार अमल के ज़रिए हमारे अंदर क्या इसलाह हो रही है। <clears throat> तो अरस्तु ने इसका ना, इसको नाम दिया है कथारसिस, जिसको हम तज़किया नफ्स कह सकते हैं कि हमारे अंदर क्या तब्दीली हुई। हम जब कोई फ़िल्म देखते हैं, दो किरदार होते हैं, विलन होता है, हीरो होता है, उन दोनों में जो तसादुम होता है, उनकी जो बातचीत चलती है, उनका जो टकराव होता है, तो हमारा ज़हन खुद ब खुद जो है विलन से नफ़रत करने लगता है, हीरो से हमदर्दी करने लगता है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो वही चीज़ ड्रामे में भी होती है, बल्कि फ़िल्में भी ड्रामे की एक तरक्की याफ्ता शक्ल हम कह सकते हैं।
हमदर्दी करने लगे।
दूसरी किस्म है तरबिया यानी कॉमेडी जिसको हम कह सकते हैं, जिसका अंजाम जो है खुशी और मसर्रत पर होता है और यहाँ तमाशाइयों को तफरीह फ़राहम करने पर ज़ोर दिया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो हमने मुसन्निफ़ का तारुफ़ हुआ, ड्रामे की किस्में बताई गई।
हम्म।
उसके बाद अब इसमें आइए कि ये ड्रामे में अज्ज़ाए तरकीबी होते हैं, यानी किन किन चीज़ों में ड्रामे में क्या क्या ख़ास चीज़ होती है।
हम्म, हम्म।
प्लाट होता है, किरदार होता है, उसमें मुकालमा यानी डायलाग होता है, ज़बान डायलाग जो इस्तेमाल की जाती है वो किरदारों के मुताबिक है कि नहीं है।
हम्म।
फिर स्टेज को कितनी दूर, कितना ऊंचा रखना है, कितना बड़ा रखना है, कितनी ऊंचा और नाज़रीन से कितने फासले पर रहेगा, स्टेज को तैयार करते वक्त इन सारी चीज़ों का ड्रामे में ख़्याल रखना पड़ता है।
हम्म। ख्याल रखा जाता है। हम्म।
अब आइए देखते हैं कि हमारी ये नवी जमात वो नवाए उर्दू के में शामिल है एक ड्रामा जिसका नाम नवाए उर्दू है। इसका एक सबक जो है आ, क्या नाम है, खुदा हाफिज़ है।
हम्म।
यह ड्रामे के बारे में हमने आपको बता दिया, मुसन्निफ़ के बारे में भी बता दिया। अब यह ड्रामा इसका देखिए, इसका उन्वान है खुदा हाफिज़, और खुदा हाफिज़ ये बहुत दिलचस्प टाइटल है, यानी यह हम अक्सर इस लफ्ज़ को हम इस्तेमाल करते हैं अपनी गुफ्तगू में, जब दो दोस्त आपस में मिलते हैं या किसी से मुलाकात होती है, जब हम बात करके ख़त्म हो जाते हैं, जुदा होने लगते हैं, तो हम एक दूसरे को खुदा हाफिज़ कहते हैं।
हम्म। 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 जी। हाँ, जाते वक़्त, हाँ, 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 हाँ। जी, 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 जी। खुदा हाफ़ बिल्कुल, बिल्कुल।
खुदा हाफिज़ का मतलब है ठीक है बाप जाए चलते हैं, फिर कभी मुलाकात होगी जो है, तो खुदा हाफिज़।
हम्म। मुलाकात होगी। हम्म।
लेकिन ये आप ये देखिए कि इस खुदा हाफिज़ का जो टाइटल है ड्रामे का, यहाँ शौकत थानवी ने या मुसन्निफ़ ने एक बहुत ही बेहतरीन अंदाज में एक चीज़ को लेकर उसको दर जैसे एक कहावत है कि दरिया को कूज़े में बंद करना, तो इसको आप बल्कि कूज़े को दरिया में फैला देना, किस तरह एक लफ्ज़ को उसने उसको बना के थीम लेकर और उसको किस तरह पेश किया है, सबसे अहम चीज़ ये है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो इसका जो थीम है कि एक मीर साहब हैं, नवाब साहब हैं, उनका नाम है मीर साहब, और बहुत ही वो ज़ाहिर बात है नवाब तो सारी उनको आसानियाँ भी फराहम होंगी, सा, सारी चीज़ें सहूलतें हैं। उनको एक मुकदमे के सिलसिले में अपने घर से करीब चालीस कोस दूर जाना है और कभी रेल का सफ़र नहीं किया, वो घबरा रहे हैं, लेकिन उनके दोस्त उनकी मदद करते हैं, वो दोस्तों से भी मशवरा करते हैं।
हम्म।
उनके दोस्त एक मिर्ज़ा साहब हैं, दूसरे दोस्त उनके शेख साहब हैं।
हम्म।
जब ये लोग होते हैं तो उनसे भी मशवरा करते रहते हैं और वो जिस तरह से सफ़र की तैयारी करते हैं, यानी चालीस कोस का सफ़र है, एक दिन पहुँचेंगे, एक एक रात रहना है, दिन भर में वो कचहरी या मुकदमे में अदालत में रहेंगे, वहाँ मुकदमा उनका पेश होगा और एक दिन एक रात क़याम करके वहाँ से वापस आ जाना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस एक रात को क़याम करने के लिए उनका जो तामझाम है, जो पूरी तैयारी है, वो बड़ी दिलचस्प है।
हम्म।
पता नहीं क्या क्या उसमें चीज़ें सारी रख रहे हैं, ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए। यानी एक छोटी गृहस्थी जो कुछ आमतौर पर घरों में होती है, वो सारी चीज़ें ले, ले जाना चाहते हैं उसमें।
हम्म।
तो आप ये देखिए कि एक मामूली, अच्छा ये भी कहते हैं कि भाई वल्लाह आलम, मैं, मैं तो मेरे वालिद तो कभी मोहल्ले से बाहर नहीं निकले और मेरे दादा उनको अल्लाह बख्शे कि कभी घर से बाहर नहीं निकले।
हम्म।
यानी कहीं ना कहीं वो नवाबों की जो अपना अंदाज़ होता है रहन सहन का, उनकी ज़रूरतें उनको मुलाजिमों से पूरी हो जाती हैं, उन्हें कहीं आ जान आने जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती जो है।
हाँ, हाँ। हम्म। आने जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम्म।
तो इस तरह वो जब बाहर नहीं गए, लेकिन मुकदमे के सिलसिले में जाना है, वहाँ पैरवी भी करनी है, नहीं जाएंगे तो जायदाद का मसला है, जा भी सकती है।
हम्म।
तो इस वजह से बहुत सारी चीज़ें, और जिस तरह से वो सब तैयारी उसकी करते हैं, उस तैयारी के लिए बहुत उन्होंने कोशिश की है। उसमें <clears throat> आप देखिए उसमें क्या क्या चीज़ें उन्होंने शामिल की हैं।
हम्म, हम्म।
तो यहाँ पे देखिए जो किरदार थे, मीर साहब हैं, ये मिर्ज़ा साहब हैं, शेख साहब, उनके दो मुलाजिम, एक दौलत और एक रौनक है जो मुलाजिमा है। और उनकी जो तैयारी है ये बहुत सारी चीज़ें उसमें लेके मतलब उसमें बर्तन बहुत सारे हैं, केतली भी है, चाय की प्या चाय की प्याली भी है, बर्तन भी है, चूल्हा चूल्हे भी है, मंजन है, दूधदानी है, साबुन साबुनदानी, मंजनदानी वगैरह वगैरह, और पूरी तफसील इसमें आई हुई है सब कुछ।
हम्म। हम्म। जी। हाँ, हाँ।
बहरहाल किसी न किसी तरह करके जो है वो उससे तैयार हो जाते हैं। अब इसी तरह उनकी तैयारी के सिलसिले में औरतें जो है घर ख़ानदान की वो बड़ी तैयारियाँ करती हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
वो बहुत सारी तैयारियाँ वो करते करते जब उनको ये मिलता तैयारी हो जाती है उनकी, तब उनको कहते हैं भाई अब चलना चाहिए जो है।
जी। हम्म।
तो जो तैयारी उनकी होती है उसमें ज़रा सा हम देखें कौन कौन सी चीज़ें उन्होंने शामिल की हैं उस तैयारी में, उस पर एक नज़र डालते चलें।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
देखिए जो उनका असबाब सफ़र लिया है उसमें तकिया भी है, गाँव तकिया भी है, तकनिया भी है, तोशक है, चादर है, शाल है, लिहाफ है, कालीन है, गाँव तकिया है, कपड़ों के दो बक्स हैं, लोटे, तश्त, उबटनदानी, साबुनदानी, मंजनदानी, तौलिया, चाय की पतीली, बर्तन, गिलास, थालियाँ, अंगीठी, कोयलों का थैला, ताश की गड्डी, चौसर, शतरंज, बटेरों का काबुक वगैरह, तोते का पेड़ा, पानदान, नाश्तेदान, सुराही वगैरह। अब ज़ाहिर सी बात है कि आप इन तफसीलात को देखें तो लगता है कि एक दिन का सफ़र नहीं बल्कि लगता है कि बहुत तवील सफ़र पे जाने वाले हैं, तो ऐसा लगता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन एक एक ही रात का सफ़र करना हो, नवाब के जहन में ज़ाहिर बात है ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, वो सफ़र से घबराते हैं तो लिहाफ भी रखवा लेते हैं।
सामान देखकर तो यही लगता है। हाँ, जी। हुँ। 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 हुँ, हुँ। जी।
जब नौकर ने कहा कि भाई उसमें उन्होंने पूछा अपने मुलाजिम से कि भाई मच्छरदानी भी रख ली, तो कहा कि नहीं मच्छरदानी भी रख दीजिए।
हुँ।
तो कहता है, फिर वो पूछता है, मजाकन पूछता है, अच्छा मच्छरदानी के बाद भी रख दें। अब ज़ाहिर सी बात है कि सफ़र में आप रेल में मच्छरदानी के बाद लेकर जाएँ तो क्या होगा, तो वो कहते हैं नहीं उसमें लोग हंसेंगे भी जो है, उनके जो दोस्त होते हैं उनको मना करते हैं, समझाते हैं और बार बार उनके दोस्त इस बात से आगाह करते रहते हैं भाई एक दिन का सफ़र है, थोड़ी देर का एक दिन का काम है, इतना सा सामान लेके क्या करेंगे।
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ।
लेकिन बहरहाल वो हम जिसमें नवाब साहब को इत्मीनान हो जाए वो काम करेंगे जो है।
<laughs> क्योंकि वो नवाब साहब हैं।
हाँ तो अच्छा इसका एक पहलू ये भी है कि जब इतना ज़्यादा सामान ले चलते हो ज़ाहिर सी बात है कि उसी हिसाब से उनको करना पड़ेगा जो है
<chuckles> जी। हुँ।
इंतज़ाम।
जी।
तो बहरहाल सारी तैयारियां उनकी जब मुकम्मल हो जाती हैं, भैया होता है कि भैया अब बग्घी मंगाई जाए तो बग्घियाँ भी आ जाती हैं और सामान उस पर लदवा दिया जाता है। जब दौलत, मुलाजिम का नाम दौलत है और मुलाजिमा का नाम रौनक है।
हुँ। जी।
मुलाजिम आके ख़बर देता है कि बग्घी आ गई है, अब आपको सामान लदवा दिया जाए। बोले हाँ लदवा दिया, सामान उस पर लदवा दिया जाता है। और इत्तेफाक से आप देखिए कि उसी दौरान जो है दौलत को छींक आ जाती है।
<laughs> अच्छा।
अब ये छींक आना जो है उनके अंदर एक बेचैनी पैदा करती है कि ये कोई अच्छा शगुन नहीं, छींक आना ऐसे मौके पर।
अच्छा अच्छा, हाँ, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी।
तो वो कहते हैं कि भाई नहीं थोड़ा सा आराम कर ले, एक एक पान की गिलोरी खा लें, उसके बाद फिर चलते हैं।
हाँ। हुँ।
तो बहरहाल तीनों दोस्त वहाँ बैठ जाते हैं, अंदर जाके पान पान आता है, पान खाते हैं, थोड़ी देर आराम करते हैं, फिर चलते हैं।
हुँ। हुँ।
और फिर जो है इमाम वो मीर साहब फिर अंदर जाते हैं अपनी बेगमात से मिलने। अच्छा बेगमात के नाम भी उनके बड़े दिलचस्प है, कई कई एक उसमें है जो है।
हुँ।
ये कहाँ गए बेगमात के नाम। बहरहाल उसमें कोई सर, सरदार दुल्हन है, कोई बेगम है, कोई कुछ है वगैरह, पाँच छः बेगमात उनके जो है अंदर काम कर रही हैं, वो सब उनको इमाम ज़ामिन मानती हैं।
हुँ।
इमाम ज़ामिन बहुत ही एक, एक तरह का सिक्का होता है, कपड़े में लपेट के बाजू पे बांध दिया जाता है।
हुँ।
जब लोग जाते हैं सफ़र पे तो ख़ासतौर से लखनवी तहज़ीब का यह उस ज़माने में ये बात थी तो इसलिए बांध दिया जाता है कि बखैर आफ़ियत वहाँ सफ़र इनका पूरा हो जाए, वहाँ पहुँच जाएँ।
जी। पूरा हो, किसी तरह की दिक्कत ना हो।
और जब वहाँ पहुँच जाए तो इमाम ज़ामिन को खोल कर उसमें जो पैसा है किसी ज़रूरतमंद को दे दें, खैरात कर दें, इसका मतलब हमारा सफ़र पूरा हो गया है।
हुँ। हुँ, किसी को दान कर दें। हुँ।
तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें इसमें जुज़ियात आई हैं।
हुँ, हुँ।
लेकिन जब वो दौलत में सामान रखवा देता है तो अचानक छींक आ जाती है, फिर अंदर जाते हैं, फिर बैठते हैं, पान खाते हैं, पान खाना फिर वो आना जो है, फिर उसके बाद जैसे ही फिर तैयार होते हैं दोबारा अंदर से बाहर बाहर हाँ अंदर से बाहर आते हैं और जैसे ही आगे बढ़ते हैं बग्घी में चढ़ने के लिए एक बिल्ली आती है और वो रास्ता काट जाती है।
हुँ, हुँ। <laughs> हाँ।
अब पहली बदशगुनी तो हो गई कि छींक हो गई, छींक आ गई।
बहुत, बहुत खूब, बहुत अच्छा Drama. हुँ, हुँ।
दूसरी बदशगुनी ये हुई कि बिल्ली ने रास्ता काट लिया।
हुँ, हुँ।
तो इस तरह की चीज़ें जो है नवाब साहब ने ज़ाहिर सी बात है, अब जो अब पहली बार तो हिम्मत कर ली भाई चलो छींक आ गई कोई बात नहीं, थोड़ी देर आराम करके निकल लेंगे।
अब नवाब साहब फिर से परेशान। हाँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब बिल्ली का रास्ता काट जाना आमतौर पे आज भी लोग बुरा समझते हैं, लेकिन जो है नवाब साहब को यकीन हो गया कि अब नहीं जाना चाहिए।
बुरा मानते हैं। हुँ।
और फिर अंदर से उनकी बेगम भी कहला देती है रौनक के ज़रिए कि नहीं नवाब साहब को मना कीजिए, अब तो किसी हाल में जाना बेहतर नहीं है।
हुँ।
बहरहाल किसी न किसी तरह वो जो है नवाब साहब को अपना इरादा बदलना पड़ता है। हालांकि उनके दोस्त शेख साहब समझाते रहते हैं उनको, भाई ये सब बातें छोड़िए, ये वहम है, इसमें यकीन नहीं करना चाहिए, नया ज़माना है, नई तरह से हमें जीना पड़ेगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
लेकिन वो बहरहाल इतना यकीन उनका बैठा हुआ कि वहम में पड़ जाए आदमी तो वो बड़ी मुश्किल से निकलता है। और पहले इस तरह की बातें लोगों बातों पर लोग बहुत यकीन किया करते थे, तो वो उसमें जो है उनको कोई भी कुछ भी ना हो लेकिन यकीन कर लिया तो भाई अब घर में बैठना काम नहीं करना, फिर किसी और वक्त निकलेंगे जो है।
हुँ, बिल्कुल सच है। हुँ। यकीन किया करते थे। हुँ, हुँ। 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 जी, जी, जी। यानी कि कुछ ना कुछ होना तय है, ऐसा माना जाता था।
हाँ कुछ ना कुछ हाँ।
हुँ।
तो इसी तरह की एक बदशगुनी और हुई बाद में जो है, तो अब जब उन्होंने इरादा तर्क कर दिया, नहीं गया, तो अब कहा कि नहीं भाई, तो अब वो दौलत आता है उसका मुलाजिम, तो कहता है कि हुजूर क्या सामान बग्घी से उतरवा लिया जाए?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
उन्होंने कहा कि अब तो सब बग्घी उतर सामान तो उतारना ही पड़ेगा। तो सामान एक एक करके जाते हैं और अभी दो बग्घियाँ थी, एक बग्घी पे सामान था, एक बग्घी पे इन लोगों को बैठना था, इनके मीर साहब को बैठना था, मिर्ज़ा साहब को और शेख साहब को।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
लेकिन जिस बग्घी पे इनको बैठना था, मीर साहब को यानी नवाब साहब इन लोगों को, उनके साथ उनका बटेर का वो जिसमें रहती है काबुक बोलते हैं उसको, काबुक, और एक जिसमें तोता रहता है यानी उसका पिंजरा जिसको कहते हैं, तो वो भी ले जाने को इसलिए सोच रहे थे कि मेरे बगैर ये कैसे रहेगा, इसकी तो जान निकल जाएगी, ये नहीं देखेगा तो उड़कता रहेगा अगर मुझे नहीं देखा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ। पिंजरा। हुँ, हुँ। <laughs> हुँ।
तो इस तरह छोटी छोटी बातों को लेकर आगे बढ़ा ये Drama लिखा गया है।
हुँ।
तो जब वो बग्घी से सामान एक से तो उतर गया, अब दूसरी बग्घी का सब सामान जब उतारने पहुँचा तो मालूम हुआ कि घोड़ा बिगड़ गया।
हुँ।
अब सामान उस पर लदा हुआ है, अब उस पर जो वो काबुक भी है बटेरों की और तोता भी है, वो परेशान।
<laughs> हाँ। हुँ, हुँ। हुँ।
अब नवाब साहब को जब इत्तला दी जाती तो वो खुद परेशान जो है कि अरे काबुक का क्या होगा, बटेरों का क्या होगा, उसकी तो जान निकल जाएगी, मेरी जान तो उसी में अटकी हुई है।
हुँ, कि हो क्या रहा है भई? हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बहरहाल किसी तरह से घोड़े को काबू करके ला के वो बटेर और तोता इनको नवाब साहब को दिया जाता है, इनकी जान में जान आती है।
दे दिया गया। हुँ। हुँ।
और फिर वो मुलाजमा से यानी रौनक से कहते हैं कि भाई मुझे तो अब शरबत का अनार बना के दो, अब तो मेरा दिल उछला जा रहा, मुझे बेचैनी हो रही है, परेशानी हो रही है, मुझे कुछ सुकून मिले।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ।
जाके कमरे में आराम के लिए चले जाते हैं और मुलाजमा कुछ देर बाद वो अनार का शरबत ला के देती तो उनको आराम हो जाता है।
जी। हुँ। हुँ।
अब फिर उनके जो दोस्त अहबाब जो हैं वो उनसे रुखसत होना चाहते हैं, जो मीर साहब हैं, एक नहीं एक मिर्ज़ा साहब है, दूसरे शेख साहब, वो उनसे अब रुखसत लेना चाहते हैं भाई चलिए अब रुखसत ले रहे हैं, अब खुदा हाफिज़।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
तो यहाँ तो खुदा हाफिज़ वो लोग उनको कह रहे हैं, किसको?
हुँ।
मीर साहब को कह रहे हैं, यानी नवाब जो है उनको खुदा हाफिज़ कह रहे हैं और मीर साहब भी इन दोनों अपने साथियों को खुदा हाफिज़ कह रहे हैं।
नवाब स हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो एक तो खुदा हाफिज़ का तस्वुर यहाँ एक कंसेप्ट ये है जो एक दूसरे से लोग जुदा हो रहे हैं, लेकिन यह खुदा हाफिज़ कहना हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का मामूल है।
हुँ।
हम रोज़ रोज़ एक दूसरे से मिलते हैं और बिछड़ते हैं और बिछड़ते वक्त खुदा हाफिज़ कहते हैं।
हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ।
लेकिन यहाँ खुदा हाफिज़ का जो कंसेप्ट पेश किया है Drama निगार ने, यानी शौकत थानवी ने, वो पूरे सफ़र को जो कैंसिल कर दिया गया है उसको खुदा हाफिज़ कहा है कि भाई अब सफ़र ये नहीं था, इस सफ़र को अब खुदा हाफिज़ जो है, तो उस सफ़र को खुदा हाफिज़ कहा है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। <laughs> हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
तो आप ये देखिए कि अच्छा ये सब चीज़ें तो हमने बता दी, लेकिन ड्रामे का जो ज़ाहिर बात जैसा कि मैंने बताया कि पढ़ने से ताल्लुक़ और पढ़ने से कहीं ज़्यादा उसको करके दिखाने से ताल्लुक़ है।
जी। हुँ। हुँ। करके दे देखने से कि हाँ, हाँ।
तो इसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें एक लुत्फ़ तो वही है ही है, लेकिन जब इसको करके दिखाया जाए तो उसमें एक अलग लुत्फ़ है।
हुँ।
अब इसमें जो कंसेप्ट है कि एक देखिए हमारे अंदर तो हम आज की ज़िंदगी में साइंसी दौर में आ, हम जिस माहौल में जी रहे हैं और दुनिया जिस तेज़ रफ्तारी से तरक्की कर गई है, इसका एक पहलू ये निकलता है कि आज भी हम जो है उन्हीं सुनी सुनाई बातों में और ऐसी बातों में तवाहुमात में वहम में फंसे हुए हैं, यानी उससे निकलना नहीं चाहती।
हुँ। बातों पर चल रहे हैं, बिल्ली रास्ता काट जाए तो हाँ, हाँ, हाँ।
एक तो इसका ये पहलू निकल रहा है कि उससे हमें, जबकि उससे निकलने की ज़रूरत है।
निकलना नहीं चाहते हैं। हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
दूसरी चीज़ जो यहाँ पे अहम चीज़ जो मेरे समझ आई कि शायद वो मुसन्निफ़ ये कहना चाहता है कि जब ज़्यादा आराम व आयशा इंसान को हासिल हो जाती है, ऐशो आराम मिल जाता है, तो उसके अंदर हरकत व अमल जो है रुक जाती है।
हुँ। हुँ।
वो आगे बढ़ने का जो जज्बा होता है कहीं ना कहीं वो मांद पड़ जाता है, धीमा पड़ जाता है, जिसकी वजह से उसके तहत रोक लेता है और तरक्की की राहें जो उसकी ख़त्म हो जाती हैं या नहीं के बराबर हो जाती हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, वो अपने आप को रोक लेता है। हाँ। हुँ। हुँ। हुँ।
और जब यही एक मामूल पूरे समाज का बन जाए तो वो तहज़ीब हमारी ज़वाल आमादा तहज़ीब होती है, तहज़ीब वहाँ से आगे नहीं बढ़ती बल्कि धीरे धीरे उसका ज़वाल शुरू हो जाता है और वो पीछे पतन शुरू हो जाता है।
जी। बिल्कुल, कम होने लगती है। हुँ, बिल्कुल। पतन शुरू हो जाता
तो कहीं ना कहीं एक ज़वाल आमादा तहज़ीब को लेकर शौकत थानवी ने खुदा हाफिज़ के ज़रिए एक अच्छी बात कहने की पेश की है और एक तरह से उस माशरे पे तंज भी है कि हमारी नवाबी ज़िंदगी जो है किस तरह जो है हमें पीछे की तरफ ले जा रही है, आगे बढ़ने नहीं दे रही है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल।
किस तरह से नवाबी ढोसले चोंचले जो हैं और ढकोसले जो हैं वो कब तक हम इसको लिए चलते रहेंगे।
जी। हाँ। हाँ, हाँ। हुँ।
तो कहीं ना कहीं देखिए जो मुसन्निफ़ का थीम होता है बराह रास्त उस पर कहीं नहीं कहता, डायरेक्ट कहीं नहीं कहता, लेकिन उस ड्रामे के अंदर ये सारी बातें जो है छुपी हुई हैं, पोशीदा हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो इसको आप देखिए जब इसको आप पढ़ेंगे और इसको करके दिखाने की बात है तो अगर स्कूलों में हम बच्चों से ये भी कह सकते हैं, उस्ताद से कह सकते हैं बच्चों को कुछ अब मीर साहब बनाइए, किसी को किसी को मिर्ज़ा बनाइए, किसी को कुछ बनाइए, किसी को तो एक स्टेज के बच्चों में एक दिलचस्पी होगी और जो डायलॉग उसमें अलग अलग लोगों के ज़रिए हैं, उन डायलॉग के ज़रिए भी उनको अदा करें तो डायलॉग जब वो अदा करें तो उसको याद भी करेंगे और ज़बान भी सीखेंगे।
हुँ, हुँ, हम्म। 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 हम्म हम्म।
इसमें ज़बान के सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें देखिए, एक तो एक तो गालिबन ये जो पूरा माशरा हमारा है, अवध का इलाका जो है, लखनवी तहज़ीब का इलाका जो है, वो उसके इलाके, उस इलाके के माहौल और ज़बान को पेश किया गया है इसमें।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
दूसरे ये तहज़ीब और आदाब माशरत की अक्कासी होती है।
हम्म।
इसमें जैसे मिलते हैं लोग तो आदाब करते हैं, तस्लीमात करते हैं और जिस तरह से मिलने जुलने का तरीका, बातचीत का तरीका है, वो भी उसमें बहुत अच्छा इस्तेमाल है।
हम्म। हम्म।
और रहन सहन की अक्कासी होती है, किस तरह लोग रहते थे, मामूली सफ़र के लिए बड़ा अहतमाम होता है।
हम्म।
ज़बान की बहुत सारी खूबियाँ हैं, बात कहने का सलीका इसमें कैसे है वो भी देखना पड़ेगा हमें।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
मुहावरों का बरजस्ता इस्तेमाल है।
हम्म।
अगर कोई बात हमें कहनी है और मुहावरे ना इस्तेमाल हो या बात सीधे साधे कह दें तो ज़ाहिर सी बात है वो दिलचस्पी नहीं रहेगी।
हम्म।
लेकिन अगर पोइटिक टूल्स जो है या लैंग्वेज टूल्स को, यानी कोई ज़बान किस तरह खूबसूरत हो सकती है उस पर हम तवज्जो दें तो हम ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी बात को दिलचस्प बनाकर लोगों के दिलों में उतर सकते हैं।
हम्म। हम्म। उतर सकते हैं।
तो यहाँ मुकालमे जो है डायलाग बहुत दिलचस्प है, किरदारों की शमूलियत से ड्रामे में जान आ गई है और ऐसी बहुत सारी खूबियाँ हैं कि
जी।
और देखिए जो उसमें बेगम, बेगमात का नाम था, बड़ी बेगम है, सरदार दुल्हन है, बहू बेगम, शमशाद बेगम, नूर महल, कमर दुल्हन।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इस तरह वो जो उनकी बेगम, मीर साहब की बेगमात हैं उनके ख़ानदान की, वो सब जो है उनके चोचलो कोई नाश्ता लगा के दे, तैयार करके दे रहा है, कोई पानदान बना के दे, दे रहा है, कोई चाय बना के दे रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सारी चीज़ें नवाब नवाबी बिल्कुल हाँ यानी किसी तरह की कोई तकलीफ़ ना होने पाए।
कि नवाब साहब जा रहे हैं सफ़र पर, बेचारे नवाब साहब का तो सफ़र ही ख़त्म। <laughs> जी।
अब इसमें कुछ चीज़ें अगर हम अभी वक्त अब देखते हैं, शुरू के दो चार जुमले हम पढ़ते हैं जहाँ से Drama शुरू हो रहा है।
जी। हम्म।
मीर साहब कहते हैं, अम्मा तुम ही बताओ मिर्ज़ा साहब कि इस रेल के सफ़र में नसीब दुश्मना जान जोखिम तो नहीं।
हम्म।
अब उनके दोस्त कहते हैं, मिर्ज़ा साहब आपकी भी वल्लाह क्या बातें हैं, यानी मैं कह तो रहा हूँ कि इस रेल के सफ़र में सर के बाल सफ़ेद कर लिए हैं, फिर आपका ये सफ़र तो कदम भर का है।
हम्म। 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 हम्म।
अब देखिए सर के बाल सफ़ेद करना मतलब बड़े तजुर्बे हासिल कर लिए जो है, और आपका तो ये सफ़र कदम भर का है।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
अब ये मुहावरा नहीं इस्तेमाल होता, लेकिन कदम भर का मतलब बहुत ही कम वक्त का है, बहुत ही थोड़ा है, बहुत ही ज़्यादा फासला नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और फिर वो कहते हैं मीर साहब इंशाअल्लाह, मगर भाई बात यह है कि पहला इत्तेफाक है, इसी से जी घबराता है।
हम्म।
अम्मा तुम भी चलो ना साथ, तुमको ज़रा इस सफ़र का तजर्बा है और मैं बिल्कुल नया आदमी, तुम्हारे सर अजीज़ की कसम कलेजा हाथों उछलता है।
हम्म। हम्म।
है तो इस तरह की देखिए ज़बान भी इसमें बहुत दिलचस्पी है।
हम्म। हम्म।
आप इसको जब भी पढ़ेंगे
जी।
और देखिए रेल के गाड़ी नई नई रेल उस ज़माने में हर जगह नहीं थी, लेकिन जहाँ भी थी जो है तो नवाब साहब कहते हैं, यानी मीर साहब कहते हैं मैं परेशान हूँ, अलबत्ता पहला इत्तेफाक है और सवारी भी वो ऐसी जिसकी न लगाम न जिस पर चाबुक का असर, और सुना है भी वो भी हवा से बातें करती है।
हुँ।
तो ज़ाहिर बात है लगाम भी लगती है, घोड़ा हो तो उसमें लगाम लगती है, और कोई सवारी लगाम हो उसको चाबुक से लगा, अगर ना उसकी रफ्तार तेज़ करनी हो।
हुँ, बिल्कुल। हुँ। हुँ।
अब देखिए जहाँ वो सामान रखने तो दौलत आके इत्तला देता है उनका मुलाजिम, सरकार बिस्तर में तकिए, तकनियाँ, तोशक, चादर, शाल, पलंग पोश रख दिया है और कुछ तो न रखा जाएगा।
हुँ। हुँ।
मीर साहब और लिहाफ, मिर्ज़ा साहब कहते हैं इसमें यानी इस गर्मी में लिहाफ भी ले जाइएगा।
हुँ। <laughs>
मीर साहब भाई परदेस का मामला है, मालूम नहीं वहाँ का मौसम कैसा हो।
कैसा हो?
तो मिर्ज़ा साहब कहते हैं चार कदम पर वो जगह जहाँ आप तशरीफ़ ले जा रहे हैं वहाँ का मौसम वही है जो यहाँ का है।
हुँ। हुँ। <laughs> तो देखिए इस इस ड्रामे को हम सुन रहे हैं अभी तो और इतना इंटरेस्टिंग लग रहा है ये हमें।
तो आप इस तरह पढ़ते जाइए, देखते जाइए, तो इसमें हाँ तो ये
हम जब इस ड्रामे को होते हुए देखें तो शायद ऐसा लगे कि हुँ, हाँ।
हाँ तो इसमें जो ज़बान की चाशनी है, ये नवी जमात के लिए हमें अदब पर ज़्यादा तवज्जो जाती है, हमको उस लिहाज से इस ड्रामे को कंटेंट के एतबार से भी देखना है, पेशकश के एतबार से भी देखना है, और इसमें ज़बान का जो रचाव है, जो लोच है, जो इसकी खूबसूरती है, ज़बान की शीरीनी है और उर्दू ज़बान को जो अपना लुत्फ़ है उसको भी अगर हम देखें, उसको रख के देखें तो बहुत बेहतर होगा, हम इससे बहुत ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं।
जी। हुँ। जी। हुँ। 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 जी। हुँ। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल और हम लुत्फ़ लगातार ले भी रहे थे, जो भी इस वक़्त बच्चे इस ड्रामे को सुन रहे थे, सिर्फ़ सुनने में इतना लुत्फ़ ले रहे हैं और जब इस ड्रामे को हम देखें तो शायद जाने क्या हो, वो वो मज़ा ही अलग हो जाए।
हाँ नहीं इसको हाँ ये पढ़ने पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है ये।
जी। जी, जी, जी।
जी
तो ये है, बाकी अ, बहरहाल सर आज हमारे साथ जुड़े, बहुत-बहुत शुक्रिया इस अ, बहुत बढ़िया से ड्रामे को हमारे बीच रखते हुए, बहुत-बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए।
आपका भी शुक्रिया।
तो बच्चों अब आपने देखा आज बहुत ही ख़ास सेशन उर्दू का और इसमें आपने Khuda Haafiz drama जो अ, अभी आपने सुना कि किस तरह से अ, कितनी खूबसूरती के साथ इससे लिखा गया, अल्फाज भी जैसे अभी सर भी कह रहे थे कि अल्फाज पे ख़ास तौर से जो ध्यान है, जो तवज्जो है वो दी गई है। बहरहाल आज के इस सेशन में अ, जी।
तो आप हम आपको Khuda Haafiz कह रहे हैं।
<laughs> बहुत-बहुत शुक्रिया सर, एक बार फिर से हम भी आपको Khuda Haafiz बोल रहे हैं और अ, हम अपने दर्शकों से अब इजाज़त लेंगे और अ, यही कहना चाहेंगे कि PMeVIDYA channel के साथ आप यूँ ही बने रहिए।
जी ज़रूर।
Thank you so much. नमस्कार।